हेलो बच्चों, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में जिसमें डिस्कस करेंगे इंडियन कोस्ट गार्ड की न्यू vacancy को रिलीज़ कर दिया गया है और न्यू vacancy का जो Notification है उसको रिलीज़ कर दिया है। तो कंप्लीट Notification आपको पढ़ के बताने वाले हैं क्या क्या एज है, मतलब कि age limit क्या रखा गया है, एलिजिबिलिटी क्या है, सैलरी क्या है और कौन कौन फॉर्म भर पाएगा, राइट, कौन कौन फॉर्म भर पाएगा। तो इसके रिगार्डिंग कंप्लीट डिटेल्स इस वीडियो में मिलने वाला है। तो बहुत बड़ी अपडेट है और ये ऑफिशियल वेबसाइट पे अपडेट है, ऐसा ही नहीं कि जो मन में आया वही हम नहीं बोलते हैं, जो जेन्युइन इन्फॉर्मेशन होता है वही आपके साथ शेयर किया जाता है। तो वीडियो पे अंत तक बने रहेगा एंड वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए एंड चैनल पर हमारे फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं तो चैनल कर लीजिए सब्सक्राइब अगर कोस्ट गार्ड का सपना देख रखा है तो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम और व्हाट्सएप चैनल दोनों का लिंक मिल जाएगा, सो दोनों जगह पे आप लोग ऐड हो जाएगा ताकि जो भी छोटा बड़ा अपडेट हो सबसे पहले आप तक पहुंचते रहे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हम आ चुके हैं कोस्ट गार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पे, आप खुद भी जाके चेकआउट कर सकते हैं। Join Indian coast guard dot C DAC dot in slash C G E P T slash, ये ये वेबसाइट है ओरिजिनल वेबसाइट। इसमें भी कई सारे वेबसाइट है जो कि बन गए हैं, लेकिन ये आपका ओरिजिनल वेबसाइट है, इसी वेबसाइट पे आपको चेक करना है। चलिए आपको चेक कर देंगे। रिगार्डिंग आपको आना है नीचे स्क्रॉल डाउन करके देखिए, यहाँ पे दो दो हज़ार चौबीस का जो आपका फॉर्म फिलअप चल रहा था वो यहाँ पे सेक्शन है। और थोड़ा सा स्क्रॉल करके न्यूज और अनाउंसमेंट में जब आप आइएगा तो यहाँ पे आप देख लीजिए, ये एक Notification आपको यहाँ पे लिखा है, advertisement for recruitment of enrol follower at Indian coast guard station Chennai. ये जो vacancy है कहाँ पे, Indian coast guard station Chennai की vacancy निकाली गई है। आपको पता है इन इनरोल पर्सनल भर्ती होता है, ये इनरोल फॉलोअर vacancy है at Indian coast guard station Chennai, right. तो इंडियन कोस्ट गार्ड स्टेशन जो चेन्नई है वहाँ पे के लिए ये रिक्रूटमेंट निकाला गया है। चलिए कंप्लीट Notification आपको दिखाते हैं एंड इसके रिगार्डिंग कंप्लीट डिस्कस कर लेते हैं, क्या क्या एलिजिबिलिटी है, क्या age limit है, क्या सैलरी मिलने वाला है, क्या एक्स्ट्रा अलाउंस मिलने वाले हैं, सारा कुछ आपको क्या जॉब लोकेशन रहेगा कंप्लीट डिस्कस करने वाले हैं। तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड शेयर अभी तक नहीं किया है तो शेयर भी कर दीजिए ताकि और भी जितने भी बच्चे टेंथ पास वाले हैं सभी लोग इसको जान सके। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक कीजिएगा तो क्लिक डाउन करने के बाद यहाँ पे आपको Notification ओपन हो जाएगा, जैसे कि हमने ओपन कर लिया। Notification ओपन करने के बाद यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं Indian coast guard recruitment of enrol follower male candidate only, male candidate ही भरेंगे। Last date for receipt of application, last date आपका 30 मार्च 2024 है, within in 30 days from the date of publication of this advertisement in ICG coast guard website एक मार्च 2024। मतलब कि आपका ये फॉर्म आपका स्टार्ट हो चुका है एक मार्च 2024 से ही। फॉर्म भरने के लिए भी आपको एक सेपरेट वीडियो बना के बता दिया जाएगा कि फॉर्म आपको कैसे भरना है, कंप्लीट डिस्कशन कर लिया जाएगा। तो ये क्या है भैया, एक मार्च 2024 पे लिखा गया है। चलिए हम बात कर लेते हैं यहाँ पे थोड़ा सा और। Application are invited from male citizens, Indian citizens यहाँ पे दे रखा है, ओनली फॉर तमिलनाडु। ओके, चलिए बात करेंगे यहाँ पे एक मार्च से आपका स्टार्ट हो चुका है और लास्ट डेट आपका होने वाला है कितना, तीस सॉरी तीस मार्च, राइट, तीस मार्च तक आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। मतलब एक महीना आपको फॉर्म फिलअप करने के लिए डेट दिया गया है। टाइप ऑफ पोस्ट की बात कर ले तो इनरोल फॉलोअर है, स्वीपर सफाई वाला, ग्रुप सी नॉन गजेटेड, मतलब कि ये ग्रुप सी की vacancy है, सिविलियन vacancy है ग्रुप सी का। कौन कौन सा पोस्ट रहेगा आपका? सफाई वाला, स्वीपर, ये दो पोस्टें हैं यहाँ पे निकाली गई है। अगर बात करें यहाँ पे vacancy की तो टोटल vacancy भैया एक निकाली गई है। यहाँ पे ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए एक vacancy है। ओके, एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात कर ले, जैसे कि मैंने आपको बोला कि टेंथ पास पे ही ये vacancy है तो टेंथ पास पे ही है। ओके, मैट्रिक पास होना चाहिए। अगर आप मैट्रिक नहीं किए हैं, बहुत लोग बच्चे एट पास होते हैं और उसके साथ ही आप आईटीआई कर लेते हैं, तो वो वाले बच्चे यहाँ पे भी एलिजिबल होंगे। एट पास प्लस आईटीआई होगा तो आप एलिजिबल हैं, अदरवाइज टेंथ है, आईटीआई है, दोनों ही एलिजिबल हैं। आईटीआई है तब भी, टेंथ है तब भी, तो दोनों बच्चे यहाँ पे फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। ओके, ये था आपका जो एज लिमिट होना चाहिए अठारह साल से मिनिमम नहीं होना चाहिए, मतलब मैं मिनिमम आपका अठारह साल होना चाहिए, मिनिमम अठारह साल, और मैक्सिमम आपका जो होना चाहिए वो आपका होना चाहिए पच्चीस साल। एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पे एस सी एस टी जो कैटेगरी होंगे उनको फाइव इयर्स का एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा, और जो यहाँ पे एस सी एस टी, और यहाँ पे एस सी एस टी की तो बात ही नहीं है, सबसे पहले तो ये हटा ही दे, क्योंकि यहाँ पे vacancy जो निकाला गया है वो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए ही vacancy निकाला गया है। मतलब क्या, E W S economical weaker section, तो क्या जनरल वाले फॉर्म भर सकते हैं, क्या ओ बी सी वाले फॉर्म भर सकते हैं, क्या एस सी एस टी वाले फॉर्म भर सकते हैं? ये सभी आपके डाउट आए होंगे, तो वो मैं अभी क्लियर करने वाला हूँ, तो थोड़ा सा पेशेंस रखिएगा। यहाँ पे डिस्क्रिप्शन ऑफ ड्यूटीज़ दे रखा है, पोस्ट ऑफ स्वीपर सफाई वाला, and the duties include maintaining hygiene, sweeping, mopping, cleaning of drains, cleaning of toilet, maintenance of septic tank, sewer lines और बाथरूम्स ऑनबोर्ड ICG शिप्स और एस्टेब्लिशमेंट प्रीमाइस, ये दे रखा है यहाँ पे। ये सब साफ सफाई करने का काम इसमें मिलेगा आपको। ओके, तो ये आपको ध्यान में रखना होगा। The post is transferable anywhere in India, anywhere आपको इंडिया में कहीं पे भी आपको ट्रांसफ़र किया जा सकता है, मेनलैंड हो या फिर आइलैंड हो, ये कहीं पे भी आपको आ, मतलब कि ट्रांसफ़र किया जा सकता है। तीन नंबर की बात करें, फिजिकल स्टैंडर्ड जो रखा गया है, requirement of physical standard, height आपका मिनिमम आपका एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर जो आपका ICG का जो रहता है क्राइटेरिया, वो चेस्ट आपको यहाँ पे फाइव सेंटीमीटर एक्सपेंड करना है। वेट की बात करें तो proportionate to height and age, मतलब that percent acceptable रहेगा। आई साइट की बात करें six by sixty better, six by sixty worse, without glasses six by nine better होना चाहिए, six by twenty four worse with glasses. तो ये आप ग्लासेस वाले बच्चे भी अप्लाई कर सकते हैं, मतलब कि जिसके पास चश्मा वगैरह लगा है वो लोग भी अप्लाई करेंगे। रिक्रूटमेंट प्रोसीजर की बात करें, the following procedure is to be followed for recruitment follower. सबसे पहले आपकी बात कर ले तो यहाँ पे आपका जो यहाँ पे एग्ज़ाम कराया जाएगा, क्या रिटन एग्ज़ाम कराया जाएगा। रिटन एग्ज़ाम आपका किस मोड में, क्या ऑनलाइन होगा? नहीं भैया, रिटन एग्ज़ाम जो होगा ऑफलाइन मोड में आपका एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा। ओके, तो यहाँ पे क्या पूछा जाएगा, all eligible candidates shall appear in a written test. Fifty marks का होगा, जिसमें जनरल नॉलेज और जनरल इंग्लिश आपसे पूछा जाएगा। बस दो ही सब्जेक्ट है, जनरल नॉलेज और जनरल इंग्लिश। टेंथ लेवल का रहेगा पचास मार्क्स, मतलब पच्चीस जी के और पच्चीस आपका इंग्लिश। ओके, उसके बाद आपका प्रोफेशनल स्किल टेस्ट पीएसटी कराया जाएगा। तो PST will qualifying not qualifying nature. Okay, the test shall consist of following activities and on shall qualify in each activity. Sweeping भी आना चाहिए, mopping, cleaning of drain, cleaning of toilet, maintenance of septic tank, sewer line. ये आपका जो है प्रोफेशनल स्किल टेस्ट है। ओके, फिजिकल फिटनेस टेस्ट की बात करें तो वन माइल मतलब सोलह सौ मीटर सात मिनट में दौड़ना है, बीस स्क्वाट है, उठक बैठक जिसे कहते हैं, और दस पुशअप है। ओके, इसका कोई भी नंबर वगैरह आपको नहीं दिया जाएगा। मेडिकल स्टैंडर्ड की बात करें, who qualify in written test, PST and PFT will be subjected to a medical examination as per medical standard for Indian coast guard. वही नॉर्मल मेडिकल आपका कराया जाएगा। यहाँ पे बॉडी टैटू के बारे में बात, जिसके पास परमानेंट बॉडी टैटू होगा वो यहाँ पे एलिजिबल नहीं होगा, ये साफ साफ यहाँ पे दे रखा है। चलिए आप बात कर ले पे स्केल की, तो लेवल थ्री का आपका पे स्केल रहने वाला है, मतलब कि अच्छा खासा यहाँ पे आपको सैलरी देखने को मिलेगा। इक्कीस हज़ार सात सौ बेसिक है, प्लस आपका एच आर ए मिलेगा, डी ए मिलेगा, ट्रांसपोर्ट अलाउंस मिलेगा, मेडिकल फैसिलिटी मिलेगी और other applicable allowance per central government rule. तो अच्छा खासा यहाँ पे तीस हज़ार प्लस आपको यहाँ पे सैलरी मिलने वाला है। बेसिक आपका इक्कीस हज़ार सात सौ है, इक्कीस हज़ार सात सौ में तो डी ए आप फिफ्टी परसेंट ऐड कर लीजिए, डी ए प्लस चार हज़ार आप ऐड कर लीजिए एच आर ए, तो अच्छा खासा यहाँ पे बात करें तो पैंतीस हज़ार के आसपास सैलरी आपको मिलने वाला है, पैंतीस प्लस सैलरी आपको मिलने वाला है यहाँ पे। Okay, two sets of self attested photo copy of Aadhaar card, educational ये सब चीज़ दे रखा है, रिक्रूटमेंट, रिटर्न एग्जामिनेशन और P S T P F T ये दे रखा है। मेरिट फॉर्म कैसे भरना है यहाँ पे दे रखा है। Application for the post of enrol follower in in capital letter में फॉर्म फिलअप करना है। फॉर्म आपको ऑफलाइन मोड में ही भरा जाएगा। ओके, ऑफलाइन मोड में ही फॉर्म आपको भरना है, right. And application should be sent by ordinary post, simple post जो होता है ना, स्पीड पोस्ट नहीं, ordinary post. The president ये recruitment board, Indian coast guard district headquarter, number इतना, नंबर क्लाइव बैटरी कॉम्प्लेक्स, राजा राजाजी शोलाई, चेन्नई, ये पिन कोड आपको मेंशन करके भेजना होगा before closing date of application तीस मार्च, तीस मार्च से पहले। ओके, एग्जामिनेशन सेंटर जो आपका यहाँ पे दे रखा है, coast guard complex, G M Pettai street, Royapuram, Chennai में ही आपका एग्जामिनेशन सेंटर होगा एग्जाम के लिए। लास्ट डेट आपका तीस मार्च है, ये आपको ध्यान में रखना होगा। और बाकी जो ये दे रखा है आपको इसमें ज़्यादा ध्यान लगाने की ज़रूरत नहीं है।
ओके, चलिए अब बात कर ले, ये है आपका फॉर्म, ये फॉर्म आपका दे रखा है। फॉर्म आपको भरने के लिए यहाँ पे आपको इस पर आपको फॉर्म भर लेना है। ये आपका फॉर्म है ऑफलाइन मोड में। बाकी इस फॉर्म को भरने के रिगार्डिंग आपको कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन हो, क्वेरी हो तो आप कमेंट सेक्शन में आस्क कर सकते हैं। बाकी ये फॉर्म भी आपको मिल जाएगा कहाँ पे, व्हाट्सएप चैनल पे, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, और साथ में टेलीग्राम, दोनों जगह पे प्रोवाइड करा दिया जाएगा। सो वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा, डाउनलोड करके फॉर्म भर सकते हैं। एक चीज़ डाउट आ रहा था जो बच्चों का, क्या जनरल वाले बच्चे यहाँ पे फॉर्म भर सकते हैं भैया? तो नहीं, जनरल वाले लोग, जनरल वाले लोग E W S category certificate बना लेंगे, मतलब ई डब्ल्यू एस कैटेगरी जो सर्टिफिकेट होता है वो बना के फॉर्म फिलअप कर सकते हैं जो जनरल के होंगे। ओ बी सी वाले फॉर्म भरेंगे? नहीं भरेंगे। एस सी वाले फॉर्म भरेंगे? नहीं भरेंगे। एस टी वाले फॉर्म फिलअप करेंगे? नहीं भरेंगे। तो ये सिर्फ vacancy है ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए। ओके, ई डब्ल्यू एस का जिसको सर्टिफिकेट बन जाएगा वो फॉर्म फिलअप कर सकता है। एक बात और, ये जो vacancy निकाला गया है मेल इंडियन सिटीजन है, और यहाँ पे मैंने पहले ही बताया कि सिर्फ तमिलनाडु के लिए है। ओके, तो जो बच्चे तमिलनाडु के हैं वही फॉर्म फिलअप कर पाएंगे, अदर स्टेट के फॉर्म भर पाएंगे नहीं। बिहार से हैं फॉर्म नहीं भरेंगे, आंध्रा से हैं, मतलब कि आंध्रा से बात करूँ, बिहार से हैं, झारखंड से हैं, हरियाणा से हैं, पंजाब से हैं, दिल्ली से है, बॉम्बे से हैं, कलकत्ता से है, कहीं से भी है फॉर्म नहीं भरेंगे। सिर्फ फॉर्म भरेंगे कहाँ के बच्चे, तमिलनाडु के लिए स्पेशली vacancy निकाली गई है। बाकी वीडियो कैसा लगा, और बहुत सारे बच्चे बोलेंगे कि एक vacancy के लिए वीडियो बनाए, क्योंकि ये ज़रूरी था, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को ये समझ में नहीं आता है, बस वो जान लेते हैं vacancy आया, मैसेज करते रहेंगे करते रहेंगे और परेशान हो जाएंगे। तो ये चाहे वो अपडेट छोटा हो या फिर बड़ा, vacancy आया है तो इन्फॉर्मेशन देना हमारा काम है, वो हमने कर दिया। बाकी आपकी मर्जी। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि जो भी बच्चे गुमराह हो, और ए, एक ही इसीलिए वीडियो बनाई, इसमें सारा क्लियर हमने कर दिया। ओके, चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।